सराब माफिया ने पुलिस कर्मी को गारी से रौंदा भागते हुए ग्रामीनों ने खदेर कर एक को धर्द बोचा घायल पुलिस कर्मी की हुई मौत कुरोना ने फिर चेताया दर्भंगा अस्पताल में भरती कुरोना संक्रमित दो लोगों की हुई मौत और बार की धार तो स्थिर लेकिन तबाही बरकरार आगे समचार विस्तार से लेकिन थोड़ी देल एक बार चार्ज करें अस्ते किलोमेटर चलाएं आयम इलेक्ट्रिक, आयम दे फूचर, नो लाइसेंस, नो रिजिस्ट्रेशन, नो इंश्वरस, नो पॉलिशन, उनली यूराच हीरो एलेक्रिक हीरो एलेक्ट्रिक करें सालाना चातिस हजार रुपे से भी ज्यादा की बचत्थ इजी फाइनेंस अवेलिबर हीरो एलेक्रिक की बार, तरह के च्यांगे हजार करें नहीं नहीं मोटरुक्त लोग एक बार अवस पनारें नमस्कार यूराच हीरो एलेक्रिक में आप सबका स्वागत है यूराच हीरो एलेक्रिक सैदनगर, एकमी रोड, लहीरा सराय, दर्भंगा और अप समचार विस्तार के साथ सराब माफिया ने अंतते एक पुलिस कर्मी की जान ले ली यहां गारी चेकिंग के दौरान सराब माफिया ने उस पुलिस कर्मी पर गारी चरह दिया और जब तक वा स्पताल पहुंसता उसने दम तोड़ दिया ग्रामीनों के प्रयास से रोड ब्रेकर पर इसकर्पियो पकड़ा गया तीन लोग भागने में सफल रहे और लेकिन जो एक अपरादी पकड़ा गया जो घटना को अंजाम देकर भाग रहा था उसकी निकाम नहीं पर लगातार पुलिस चापमारी कर रही है सराब माफिया के होसले देखिए सराब की काला बाजारी और जब पुलिस रोके तो गारी उस पर चरहाने की ये कुबा जी हां सराब माफिया ने डूटी पर तैनाथ पुलिस कर्मी की जान लेली सराब लदी सकर पियो गारी ने पुलिस जवान को रौन दिया गस्ती में तेनाज जवाने गारी रोकने की कोसिस की हाँ दिखाया लेकिन सराब तसकर गारी की गती बढ़ा उसे कुचलते हुए भागने का प्रयास किया और अंतता ब्रेकर पर फस गया तीन लोग भागने में सफल रहे लेकिन एक को ग्रामिनों ने पकर लिया जेहां घटना क्योटी ठाना के पास की है जहां देर रात गस्ती में अपने ठाने के पास सरक से गुजलने वाली बाहन की जांच में पुलिस लगी थी तभी सराब से लदिये के सकर्पियो गारी पुलिस को देखकर तेजगती से भागने लगा और सरक पर गारी रोकने के लिए खड़े एक पुलिस के जवान सफियूर रहमान ने उसे भरसक रोकने की कोशिस की लेकिन वह उसे कुचलते हुए भागा जवान गारी के साथ तक्रीगबन 200 मीटर तक घसीट आता रहा लेकिन तभी आगे लगे सरक किनारे कुछ ट्रक और सामने सरक पर बने ब्रेकर के कारण गारी फसी धीमी हुई और अचानक रुकी इस करपियों सवार तीन से चार लोग उतर कर भागने लगे तो कुछ ग्रामीनों ने जो बार के कारण लगातार जगे रहते हैं खदेर कर इस करपियों चालक को पकर लिया बाकी लोग अंधेरे का फायदा उठा कर भागने में सफल रहे आनन फानन में पुलिस करमी को पहले क्योटी प्राथमिक स्वासके इनर लाया गया जहां प्राथमिक उपचार के बाद डीम्सेज भेजा गया लेकिन तब तक वहां पहुंसते ही जवान ने दम तोड़ दिया एक साहसी कार्ज ड्यूटी पर अपना फर्द निभाते हुए या जवान सहीद हुआ अपनी ड्यूटी में उसने कोता ही नहीं बढ़ती घटना का चसंदीद एक ग्रामीन मनोज कुमार गुपता ने बताया इतने में इस कारप्लियों में था वह अटो में नहीं था तो थाने के करीब सभी लोग खरे थे अपना फिवाएगा ओटो तो पकरा जाएगा तो पुलीस को देख करके वह तेज गती से दर्भंगा की वर जब भागे उसमें एक पुलीस वाले जो है तो चपेटा में आ गया दो सो गज की भी चड़तक उसको घिसिटे हुई लाए जो बुरी तरह से जक्मी है बहुत नाजुकालत है उनको यहां लाए ड्राइवर की जो गारी लगी हुई थी पुलीस की ड्राइवर जो है से पीछा करके गरामीनों को जब हल्ला किया तो उस कि मराओ बहुत चुष्टी से उन्हों को पकरा है अतकपरता से लाया है और थाना पर लागर की रखा है उनका टेक्वेंट के लिए भी जेम से लेगे हैं बहुत यहां से और सराब की गारी जब्त हैं ड्राइवर जब्त हैं यही है थाना से गस्ती से रूटीन बर्क में निकली थी पुलिस क्योटी पूलिस उसी करम में जो है कि एक असकारपी और थी जिसमें कुछ संदे हुआ की बोरा रधा हुआ उसी पर जबान ने उसको रोखने का प्रियास करने लगा उसी करम में जो हैसकारपी उर्ते से उसको गंभीर रूप से जवान के मदद से असकारफियों और ड्राइवर पकला गया चेप करने पर पर चला कि उसमें सराब है और लोग भाग गये हैं अब उसको गंभीर जख्मी को सिपाही जो हमारे हैं उनको इलाज ये तुग दियम सीच लाया गया है यहां पर इलाज के क पुलिस जवान के मौत के बाद थाने के बांकी पुलिस करमी अपने थाने के अधिकारी से काफी नाराज दिख रहे थे कैमरे में तो नहीं लेकिन दभी जुबान से उन्होंने अधिकारियों पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब सराब की खेप आने की गुप सुतना थी उसे पकरने के लिए व्यापक तैयारी करनी चाहिए थी जो नहीं हो पाई बताया जाता है कि पुलिस को गुप सुतना मिली थी कि एक आटो से सराब की खेप जानी है ऐसे में थाने के पास पुलिस का वहां चेकिम ने लगाया गया था लेकिन सराब आटो के बदले सकर्पियों से आ रही थी और सराब माफिया भागने लगे तब इसे रोकने के लिए साहसी पुलिस कर्मी ने अपनी जान गवा दी बहराल उसने अपनी ड्यूटी निभाई और ड्यूटी में वह सहीद हो गया ड्यूटी में तैना जवान सफियू रहमान के परिजन में कोराम है सोहाविक है लेकिन साथ साथ एक गड़ भी कि वह ड्यूटी निभाते हुए उसने अपनी जान गवाई एक महिला की लास घड़ के अंदर चोखट पर लटकी हुई पाई गई और उसके बाद संसनी फेल गई लगड़ खाना चेतर के बाजितपूर महला का है जहापठान टोली के रहने वाले वाई नमबर 23 की महिला साथा परवीन जिसका विवा तीन साल पहले हुआ था उसका सबमिलार कैसे यह मौत कोई यह पहली बना हुआ है पुलिस इसकी जहाच कर रही है अत्या का मामला है किस ने किया क्या कारण किया यह चर्चा का किसे तीन साल पहले बाजितपूर महल पठान टोली में ब्याही गई एक महिला की संदेहासपद मिर्तियू के बाद संसनी फैल गई अलग अलग तरह की बाते और उस आधार पर अंतता पुलिस पहुँचकर लास को अपने कबजे में लिया डीम सेच पोस्मार्टम के लिए भेज दिया गया है सक के आधार पर उसके तीन परिजन को गिरफतार किया गया है कारण कुछ खास नहीं है इसका मतलों कुछ डिमांड अक्सर रहा है कभी बोला कि हम वह में बसको कारवार नहीं है तो आधार अक्सर लड़की जाती थी तो उसने कुछ प्रवलम ही देखा थी और वहां जाम लोग पैसा देगे जिन्दगी गुजारना साथ नहीं हो गया तो इतनी आंसर हो पैसे का फ्रवलम दूर जाएगा लड़का को फादर लड़की के वह अभी रिटार किया है गडर्मेंट जब में थे तो पैसा मिला कुछ तो उसको उस पैसे का लालत समाई जाए अक्सर डिमांड मतलब अल्यक्त लड़की के जो परीजन उसके चाचा पहून्चे और उन्हेंगे प्रारंबिक संकेत दिया कि उसके पिता रिटार किये थे अर जहां उसके पती और परिवार वाले लालची किसम के लोग थे और रिटार में मिले पैसे की मांग भी की जा रही थे तो इस ड्रिष्टिकों से मामला संदिक्द जान पड़ता है बढ़ाल इस आधार पर पुलिस ने तीन लोगों को गिरफतार कर लिया है और गहन पूस्ताज जारिये बात करते हैं करोना की जिहां लगतार करोना अपनी उपस्तिती दल्च करा रहा है और कोविड वार्ड में चार दिन की सांती के बाद दो लोगों की मौत हो गई दो की मौत करोना से एक ही दिन सुक्रबार को और ये फिर संतनी फैली अलकि टीका करन अभियान लगतार चल रहा है और टीका करन अभियान सहर के वार्ड नमबर एक से उनीस वार्ड छोड़ कर 27 तक चला है करोना रहरा कर अपनी उपस्तिती और दस तक दे कर एक तड़ से सतर्क भी कर रहा है तीन से चार दिनों के बाद सुक्रबार को अचानक मातर 15 मरीज को विड़वार में भरती है जिसमें एक घंटे के अंतराल पर दोने दम तोर दिया यह बताता है कि करोना की दूसरी लहरा भी है गया नहीं है बले ही टीवी के मुखे समाचार से अखवार के पहले पन्ने से करोना अंदर के पन्ने पर चला गया हो लेकिन खामियाजा वही भुगतते हैं जिनके परिजन या स्वैम करोना से लोग संक्रमित होते हैं पंदरह मरीज कुरोनावार में भरती हैं और सुक्रवार की दो पहर दो मरीज ने दम तोड़ दिया। दर्भंगा अस्पताल के कुरोनावार में या बताने के लिए काफी है कि सतर्कता गई दुरगटना हुई अब भी फूक फूक कर कदम रखने की जरूरत। अगस्त तक सरकार ने लॉक डाउन सोच समझ करके ही रखा है लेकिन लोग हैं कि भूल से गए हैं और यही भूल लापरवाही ने कुरोना की दूसरी लहर में अप्रील मई से मई महीने तक में कहर बर पाया था। सरक्ता की जरूरत है अन्यथा दो मौत सुक्रवार को ही है जब तक लक्ष सुन नहीं होता तब तक कुरोना से बचना होगा। और टीका करन अभियान लगातार सुक्रवार को भी चला वाड नमबर 28 से और 48 तक तो पहले हो चुका था वाड नमबर 1 से 19 वाड छोड़ कर फिर 47 और सनिवार को फिर महाट टीका अभियान में कई जगा टीका करन अभियान 17 तारी को जिसमें DMCH, महराजा कॉलेज, टाउन हॉल, पुलिस लाइन होस्पिटल, मिडिल इस्कूल अलिनगर वाड एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात, आठ, नो, दस वाड तक और उसके बाद फिर 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37, 39, 40, 41 से लेके 48 वाड तक सभी वाडों में इन वाडों मे है, ठीका करन अभियान चलेगा सनिवार को, बांकी है, अभी और भी बहुत कुछ लेगे, पहले रुके के लेंगे, ग्रीक, ग्लोबल हेल्थ केर एंड डाइबिटीज रिसर्च सेंटर, जो बिहार में पहला अंतरराश्य तक्नीक एवं आधुनेक सुविधाओं से लेस, सूपर स्पेशलिटी डाइबिटीज के इंदर है, जहां एक छट के नीचे डाइबिटीज से संबंदित सारी सुविधाएं म पता, जीजस एंड मेरी स्कूल के पास, रहम गंज, दर्बंगा, बिहार सराब माफिया ने पुलिस कर्मी को गारी से रौंदा, भागते हुए ग्रामीनों ने खदेर कर एक को धर्द बोचा, घायल पुलिस कर्मी की हुई मौत कुरोना ने फिर चेताया, दर्भंगा अस्पताल में भरती कुरोना संक्रमित, दो लोगों की हुई मौत और बार की धार तो स्थिर लेकिन तबाही बरकरार हम बढ़ते हैं आगे लेकिन पेसे कुछा ने ख़़ए सांसत गोपाल जी ठाकुड ने लहडिया सराय स्टेसन पर चले निर्मान कार्जों का जायजा लिया और कई रेल पर योजनाओं की समिक्षा की उन्होंने कहा कि 23 नंबर गुमती पर आरोबी के निर्मान है तू बिभागिया प्रस्ताव तयार है पंडा सराय गुमती से कगवा गुमती तक 9 किलोमीटर लंबे नाला निर्मान है तू विभागिया प्रक्रिया भी तेज है जीले में 10 रेलवे ओबर ब्री जारोबी निर्मान की दिसा में विभागिया कार्ज अंतिम चरन में है 253 करूर की लागत से 300 से काकर घाटी इस्टेशन के बीच रहे बाइपास का निर्मान समय पर पूरा करने का निर्देश दिया गया है उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेनर मोदी के नितित्यों में भारती रेलवे का इतिहासिक विकास हुआ है और सभी कार्ज होगा बिजय संकर सिंग मंडल बिदु तभी अन्ता जनालदन कुमार सहित कई भी भागिया लोग मौजूद थे दर्भंगा एयरपूर्ट सलाकार समीती की बैठक समीती की अध्यक्स ता दर्भंगा के सांसत गोपाल जी ठाकुर की अध्यक्सता में सुक्रवार को हुई इसमें उरान योदनान तर्भंगा से हुआई प्रारंब करने है तू देश के प्रदान मंत्री को बधाई दी गई किंद्रिय उद्यान मंत्री बनने पर जोती राज सिंधिया को भी बधाई दे गई बैठक के मादम से सांसर स्री ठाकुर ने चार परत में होने वाले रनवे के कार्ज को जल्द पूड़ा करने का टर्मिनल भवन के बिस्तार है तू बैकलपिक वेवस्ता करने की बात कही उन्होंने कहा कि अब आजाहिये तू बिमानन कंपनी स्पाई जेटे और इंडू को अधिकारियों को मुखे परवेश द्वार से टर्मिनल भवन तक यी वेकिल की सुबदा बहाल करनी है समीती के सद्ध्यक्ष दर्वंगा के नगर विधायक संजै सरावगी महापौर बैजन्ती देवी खेडिया भी बैठक में मौजूद थी सलाकार समीती के अध्यक्ष गोपाल जी ठाकुर के अलावा एरपोर्ट के डिरेक्टर मनीश कुमार बीमपी 13 कमांडेंट असनी कुमार सीटी एस्पी असुक परसाद जिला परसाशन के परतिनी दिया जै कुमार इंडिगो के एरपोर्ट मैनेजर पाइल प्रिया स्पाइस जैट के एरपोर्ट मैनेजर परंबीर सिंग विंग कमांडर आर चौधरी जॉइंट जीम सिबिल जी चंद्रा चेंबर अब कमर्स के अध्यक्ष पवन सुरे का इत्यादी लोग मौजूद रहे अब बात करते हैं बार की बार की धार की लगतार बर रही एक सप्ता पहले तक नदी स्थिर हुई और एक सप्ता से धीरे धीरे नदी का घटना जारी है और लगबग एक सब्ता में 6 इंच नदी घटी है अदवारा समू की नदिया जो जिसका मीटर लगा हुआ है नापने का एक मीघाट के पास साफ दिखता है कि नदी धीरे धीरे ही सही घट रही है अलकि सुपरवार को थोड़ी बारिस हुई अदवारा समू की नदिया लेकिन धीरे-धीरे रफ्तार धीरे-धीरे है और हला कि सुपरवार को थोड़ी बारिस भी हुई लेकिन नहीं के बराबर और ऐसी परिस्तिती में संक्यतिये की पानी उतरेगा बरहाल बार का ईलाका रहा है ये देखिए लगबग एक सब्ता में 5-6 इंच नदी कमी है अद्वारा समू की ये नदियां एकमी में इसका मीटर लगा हुआ है जहां लगातार दिख रहा है कि पानी की धार भले ही तेज हो तवाही बरकरार है एक सब्ता से पानी है लेकिन धीरे धीरे कमने की भी एक संकेत और उपर से बारिस नहीं हो रही है लेकिन पूरा सावन बांकी है भादों बांकी है अभी भविस्वानी लगाना उचित नहीं होगा बाराला आपदा है इसका सामना करना होगा जिला पदादीकारी दॉक्टर त्याग राजने सिम ने बार प्रभावी छेत्रिका दौरा किया और पर अधिकारिकारी जिला परिवन पदादीकारी रवी कुमार ने बताया कि बहादुर पूर के थलवारा, बसतपूर, उगरा, मेकना बैदा, दीकापठी, क्टेकलू, हर प्रेम जीवर सहीद बारा पंचयद आंसिक रूप से प्रभावित है। जिलादिकाडी ने निल्देश दिया कि पड़िवारों का आकलंकर आवस्चक्ता नुसार राहत दें। वैसे बार पड़िवारों का सर्वेक्षन करवा लेने के लिए और उसकी समीक्षा की बात उन्होंने कई। वहां 15-20-25 घरी प्रभावित है। जिलादिकारी ने निर्देश किया कि जिन घरों में पानी प्रवेस कर गया है उन्हें सुचिवद करा लिया जाए। साथ ही उसके विडियोग्राफी करा लिया जाए। गलत नाम न छुटे, सही नाम न छुटे। दोनों पर ध्यान देना है। गलत नाम नहीं होना चाहिए और सही नाम छुटना नहीं चाहिए। उन्होंने कहा कि नए छितर में पानी प्रवेस कर रहा है तो जियोटेक फोटोग्राफी कराए। अनुमान नगर अंचल के संबन में बढ़िया प्रवपदादिकारी अनुमंडल पदादिकारी ने प्रखंडों से तीन बच्चों को चिनित किया है जिनने निसुलक राजकोट अहमदावाद भेजा जाएगा सफल अप्रेशन के में। जिलादीकारी देशन का नन सिंग, डक्टर ससी सिखर जा, अकील अहमद इत्यादी उपस्थित्ते। जो तीन बच्चे चुने गएं उसमें खुस्वंद कुमार, सिंगवारा के हैं, मितलेश साफी, और पहले जो आसुतोस कुमार जा चुके हैं। जिलादीकारी दरभंगा डक्टर त्याग राजा नेसेम के प्रयास से, जिले में गर्बती महिलाओं की स्वास निगरानी और स्वास जटिलता के दोरान, ससमय इलाज की वेबस्था के लिए चलाय जा रहा है, वंडर इप का चैन, निशनली गवर्मेंट से वाड के लिए क चीव सहिछ 16 सदसी समीटी दौरा वंडर इप के अंतरगत किये जारे कार्यों की विस्तरी जानकारी ली गई, एना सी दर्भंगा से ऑंलाइन जूरे जिलादीकारी ड्क्टर त्याग राज अनेसेम ने इसकी विस्तरी जानकारी दी, चैन समीटी दौरा वंडर इप से मनितकािज सवाल किये गए जिसका जवाब जिला दिकाड़ी दोरा दिया गया मालूम रहे कि गर्भति महिलाओं की पहचान कर उसका निवंदन किया जाता है उनकी चीकिटस्यक यह जाच की जाती है तथा ऐसी बेवस्ता है जहां कहीं चूक ना हो समय समय पर इसमें चिकित्सको सभी इननेम सेविका साही का आसा करेकरताओं को परसिक्षन दिलाया गया है और वंडर एप की चर्चा पूरे विस्व में लगातार चलती रही दर्भंगा के लिए या गौरवानवित बात जिसका लगातार विस्तार होता गया इस एप में तीन वर्ग निलधारित है एक सामाने गर्बती महिलाओं के लिए दूसरा हलकी चिकित्सकीय समस्या वाली गर्बती महिलाओं के लिए और तीसरा गंभीर चिकित्सकीय समस्या वाली गर्बती महिलाओं के लिए सदर के प्रकंड विकास पदादिकारी रवी सिन्हा का तवादला हो गया है और उनके सम्मान में संबंदित पदादिकारियों, जनपर्तिनीदियों और इलाके के लोगों ने विदाई समारू का आयोजन किया गया और उन्हें विदाई दी गई रवी सिन्हा का कारेकाल, तीन वर्ष का कारेकाल बहुत सराहनिया रहा और इस दवरान वे सभी को लेकर चले, साथ चले तीन वर्ष का कारेकाल एक बड़ा कारेकाल होता है और बिल्कुल जहां विवाद रहित कारेकाल जिसमें सभी पक्ष के लोगों ने उनके कार्ज की सराना की सफलता एक सफल प्रसासक का संकेत देते हुए उन्होंने दर्भंगा से प्रखन विकास पदादिकारी के रूप में विदाई लिए आज सदर प्रखन प्रखन विकास पदादिकारी के अस्रांसरन होने पर प्रखन परिवार की ओरते जनपर्चिनिधी की ओरते उनका विदाई तमारों रखा गया है अपने तीन साल के कार्जकाल में विडियो साहब हम लोग को परखन के सारे जनपर्चिनिधी को परखन के कर्मी को दिवस ने है जो प्यार हम लोग को दिये है यह हम लोग याद रखेंगे इनके शमय में किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं 24 जुलाई को हम पार्टी का इस्थापना दिवस है और इसे मनाने के लिए बैठक हुई और लोगों ने तयारी की बात करते हैं धर्मेशलनात मादेव मंदिर केम टेंग लेडिया स्थापित की गई इस मौके पर अष्ट जाम कारे करम का एउजन किया गया सुक्रवार को हवन और पूजन भी हुआ का जाता है कि नंदी को भक्ती और सक्ती के प्रतीक माना गया है बगवान सीव के प्रती नंदी की प्रतीमा इस्थापि सराब माफिया ने पुलिस करमी को गारी से रौंदा भागते हुए ग्रामीनों ने खदेर कर एक को धर दबोचा गायल पुलिस करमी की हुई मौत कुरोना ने फिर चेताया दर्भंगा अस्पताल में भरती कुरोना संक्रमित दो लोगों की हुई मौत और बार की धार तो स्थिर लेकिन तबाही पर करार इसके साथ ही दिदियों में जाज तिस पर सारंसे लेकिन इस कुरोना काल में आप अपना ख्याल रखिए मास जरूर लगाईए सोसल डिस्टंस बनाएए दो गज की दूरी अपनाएए और वैक्सिन लग रहा है अरता रखते हैं तो वैक्सिन जरूर लगाईए नमस्कार ये प्रूर ये झाल बड़ाई